इने डॉक्टर तरम वीर गांदी जिननाने साल 2014 विच कैप्टन दे गाड़ी आनी के पट्याला विचोना दी पत्नी परनीत कौर नुहरा के सब नुह हैरान कर देता सी पर क्योंकि हुन परनीत कौर ने कौंग्रस दाहाद छड़ देता है ते उप आँच गएने बीजेपी देवेच इसलिए कौंग्रस ने वी खेड़ी है जाल ते डॉक्टर तरम वीत गांदी नू रड़ाले है नाल शाइप परिवार दे वक होन तो बाद हुन कौंग्रस नू पट्याला सीट ले प्रबावशाली चेरे दी तलाज सी साथका संसद मेंबर डॉक्टर गांदी दे कौंग्रस वीच शामिल होन तो बाद उन दी पट्याला तो मीदवार दी पाल खतम हो गई है डॉक्टर गांदी मूल रूप दे विच पट्याला दे रेंड वाले ने अते इलाके दे विचोना दा चंगा पर बाव है जहे दे विच आमादमी पार्टी सने बीजेपी नू पट्याला सीट तो चंगी टकर मिल सक दिये डॉक्टर तरमवीर गांदी कार्डियोलोजिस सन ते फिर स्यासदान बने 2013 दे विचो आमादमी पार्टी चामिल होए 2014 च तरमवीर ने परनीत कौर नू हराया 292 वोटां दे फरक देनाल परनीत कौर नू मात दिती पट्याला तो डॉक्टर तरमवीर गांदी जिते पर वो बागी हो गए उनने आमादमी पार्टी चाड़ देती 2019 लोग साबा चुना तो पहला उनने वक्री पार्टी नमा पंजाब बनाई पर उनने नू हार्दा सामना करना प्या तो फेर आया आज दर देन यानी की 1 अप्रेल 2004 जो दो कॉंग्रस दिविट शामिल हो गए ने किया फिर एमडी किया फिर काडियोलोजी में मैं असिस्टेंट प्रोफेसर के बतार रटायर हुआ गौर्वर्मन्न मेडिकल पटेला से जब कुछ अंदर आग होती है तो जब भी समाज में हिल जिल होती है तो आपका जो दिल है जो जिसके दिल में आग है वो आग बाहर निकलती है वो धदगती है वो और जब 2011-12-13 में जो अनान दोलन चला तो मेरे को ऐसे लगा कि जब सारी दुनिया सडकों पर है हबा का एक निया ठंडा जोंका आया है देश बदल रहा है समाज बदलेंगे देश बदलेंगे नई राजनीती करेंगे एक लोगों की बात करेंगे इंट्रा पार्टी डेमो पार्टी आम आद्मी पार्टी पर मैंने बहुत जल्दी देख लिया के आम आद्मी पार्टी इस नोट पार्टी ओं माई आइडियल्स ये मेरे अदर्श की पार्टी नहीं है